हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी लोगों का नए लेक्चर में। और अब हम लोग concave lenses शुरू कर रहे हैं। आज हम लोग concave lenses पढ़ेंगे और फिर उस पर कुछ सवाल करेंगे और उसके बाद फिर आगे बढ़ जाएंगे। Sign convention, lens formula, magnification, ये सब कुछ आज हम कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, छोटे छोटे टॉपिक हैं क्योंकि एक बार आप लोग पढ़ चुके हैं सभी लोग मिरर में, तो इसीलिए मजे से यहाँ पढ़ लोगे। ठीक है, और जिन लोगों ने मिरर में अच्छे से नहीं पढ़ा होगा उन लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ये भी बात गारंटी है। मैं बार बार बोल चुका हूं कि भैया मिरर का रिवाइज कर लेना, ठीक है ना। मिरर का रिवाइज कर लिए हो तो ये चीजें पढ़ने में प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी, वरना प्रॉब्लम होगी। बात समझ में आई ना? चलिए शुरू करते हैं हम लोग image formation by concave lenses. फिर भी मैं सब कुछ डिटेल में पढ़ाऊंगा, ऐसा नहीं है कि मैं शॉर्टकट मारूंगा, डिटेल में पढ़ाऊंगा। लेकिन अगर आप मिरर पढ़े होगे तो और अच्छे से समझ में आएगा और आपका जो लेवल है वो और ज्यादा इंक्रीज होगा। ठीक है ना। Image formation by concave lenses. तो कॉनकेव लेंस होता क्या है भैया? ये होता है आपका कॉनकेव लेंस, ठीक है। और ये ऑप्टिकल सेंटर होता है, इधर फोकस होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर, और इधर भी फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर। ओके, ये होता है आपका कॉनकेव लेंस। इसी से जो इमेज का फॉर्मेशन होगा वो हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं, जो concave lenses जिस तरीके का इमेज बनाएगा, ये हम लोगों ने मिरर में जो कॉन्वेक्स मिरर पढ़ा था, याद है, ये है आपका कॉन्वेक्स मिरर। तो कॉन्वेक्स मिरर में एक बार हम लोग ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे रखते थे और एक बार ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी और पोल के बीच में कहीं भी रख लेते थे। तो जब हम लोग इंफिनिटी पे रखते थे तो इमेज का फॉर्मेशन जो होता था वो मिरर के पीछे होता था, वर्चुअली होता था और फोकस पे होता था, ठीक है ना, वर्चुअल और इरेक्ट बनता था। और जब हम लोग इंफिनिटी और पोल के बीच में कहीं भी रख लेते थे तो इमेज हमारा पोल और फोकस के बीच में छोटा सा बनता था, ये भी वर्चुअल बनता था, क्योंकि रेज वास्तव में तो यहाँ जाती नहीं है, रेज तो यहाँ से टकरा के वापस चली जाती है, तो ये भी वर्चुअल बनता था। तो यहां पे क्या होगा, हम लोग इधर ऑब्जेक्ट को तो रखेंगे, लेंसेज के कंपेयर लेंसेज में हम लोग ऑब्जेक्ट को तो इधर रखेंगे और रेज जाएगी, तो चूंकि ये ट्रांसपेरेंट मटेरियल है तो यहां से रेज तो इधर की तरफ निकल ही जाएगी, लेकिन कुछ ऐसा होगा कि इमेज का फॉर्मेशन थोड़ा सा अलग तरीके के होगा और वर्चुअल इमेज बनेगी। उसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है ना। थोड़ा सा मैंने ये मिरर का बता दिया तो आपको अच्छा लगेगा। चलिए, तो एनसीईआरटी का ये है जिसमें कि दो आप लोग देख रहे हैं, मात्र इसके दो केस होते हैं, सेम एज कॉन्वेक्स मिरर के तरीके। <clears throat> कॉन्वेक्स मिरर के तरीके इसके भी दो केसेस होते हैं और कॉन्केव लेंस के। तो देखिए पहला ये है, दूसरा ये है। हम लोग एक बार ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखेंगे तो हमें इमेज जो मिलेगा वो F1 पे ही मिल जाएगा। कहने का मतलब ये है F1 हम लोग किधर को मानते हैं, इधर की तरफ ही मानते हैं ना F1, तो इधर की तरफ ही इमेज बन जाएगा। और जब हम लोग दूसरी बार ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं भी रख देंगे, इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ऑब्जेक्ट को कहीं भी रख देंगे, तो हमें इमेज जो मिलेगा वो F1 और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में मिलेगा, यानी कि यहाँ पे कहीं हमें इमेज मिलेगा। तो ये पहला इमेज यहाँ बनेगा, दूसरा इमेज यहाँ बनेगा। और जो ये पहला इमेज होगा ये बहुत ही छोटा होगा, पॉइंट साइज होगा, मतलब ये बड़ा नहीं होगा बल्कि फोकस पे बहुत छोटा सा होगा। और दूसरा वाला इमेज डिमिनिश्ड होगा। डिमिनिश्ड का मतलब होता है स्मॉल साइज। ये तो यार जानते हो तुम लोग, अब ये शब्द सुन सुन के तुम लोग बूढ़े हो गए, ठीक है, कितने दिनों से सुन रहे हो ये लोग ये सारे शब्द। और चूंकि रेज तो सारी इधर निकल जाती है, इधर की तरफ रेज का वास्तव में मिलाप नहीं हो पाता, इस कारण से ये वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा। मैं अब डायग्राम बना के आप लोगों को दिखा रहा हूं। पहला केस पहले मैं बना के दिखा रहा हूं, देखिए पहला केस हम लोग बनाते हैं। ये रहा आपका लेंस, ठीक है, ये रहा आपका ऑप्टिकल सेंटर। हमने ऑब्जेक्ट को कहां रख दिया, इन्फिनिटी पे रख दिया। ये रहा आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये आपका ऑब्जेक्ट है। अब ये जो ऑब्जेक्ट है थोड़ा सा तिरछा बन रहा है, कोई बात नहीं। तो यहां से हम रेज लेकर जाएंगे, तो अगर इन्फिनिटी पे कोई भी ऑब्जेक्ट होती है तो सारी की सारी रेज कैसे जाती है, पैरेलल जाती है। तो ये भी पैरेलल जाएगी। मान लीजिए मिरर थोड़ा सा ऊपर तक है, लेंस थोड़ा सा और ऊपर तक है, ये हटा दीजिए, ठीक है, ये जाएगी। फिर ये सीधा क्यों नहीं बन रहा, एक्चुअल में क्या है ना, मैंने तिरछा पकड़ा हुआ है इसीलिए ऐसा हो रहा है। आप ये समझ लीजिए पूरी पैरेलल जाएगी, ओके, किसके पैरेलल, इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। तो जो भी रेज पैरेलल जाती है, आप लोगों को मालूम होगा कि पैरेलल जब जाती है रेज तो क्या होता है, ये इस तरीके से यहां से डेविएट हो जाती है कि जब इसको पीछे लेकर जाते हैं तो एक फिक्स पॉइंट पर ही आके मिलती है। इस तरीके से डेविएट हो जाएगी कि पीछे लेकर जाने पर एक फिक्स पॉइंट से ये पास होती हुई नजर आएगी। और रेज ले लो, तो ये इस तरीके से यहाँ से डेविएट हो जाएगी कि पीछे जब इस रेज को लेकर जाओगे, इस रिफ्रैक्टेड रे को पीछे लेकर जाओगे, तो ये एक फिक्स पॉइंट से ऐसा लगेगा कि फिक्स पॉइंट से ही ये रेज यहाँ से निकल रही है। तो ये जो फिक्स पॉइंट है इसको हम लोग फोकस कहते हैं और वर्चुअली इमेज का निर्माण यही होगा, क्योंकि रियल इमेज, रियल जो डायग्राम आप देख रहे हैं, जो रियल रिफ्रैक्टेड रे है वो तो कहीं मिल ही नहीं रही है। ये सारी रेज इधर की तरफ और ये सारी रेज इधर की तरफ, यानी कि इनका मिलाप तो कभी हो ही नहीं पाएगा। तो जब तक सारी रिफ्रैक्टेड रेज का मिलाप एक जगह नहीं हो पाएगा तो इमेज का फॉर्मेशन तो हो नहीं पाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, उस रेज को पीछे लेकर जाएंगे और जब पीछे लेकर जाएंगे तो वो एक फिक्स पॉइंट पर मिलेगी, उसी फिक्स पॉइंट को हम लोग फोकस कहेंगे, जो कि पहले भी आप पढ़ चुके हैं, और उसी फोकस पे इमेज का निर्माण होगा। और चूंकि यहाँ पे वर्चुअल बनेगा, क्योंकि वास्तव में रेज तो आ नहीं रही है, तो यानी कि यहाँ पे वर्चुअल इमेज बनेगा एंड वर्चुअल जब भी बनता है तो इरेक्ट बनता है, यानी कि सीधा बनेगा। ठीक है, ये देख लीजिए यहाँ पे एनसीईआरटी के द्वारा, ये पैरेलल रेज और ये पैरेलल रेज प्रिंसिपल एक्सिस के, तो ये इस तरीके से डेविएट हो जाएगा, यहां से इस तरीके से डेविएट होके आगे निकलेगा कि जब इसको पीछे लेकर जाएंगे तो ये फिक्स पॉइंट पर ही आकर कट करेगी। और भी आप रेज ले सकते हैं, पता नहीं क्यों ये, एक मिनट, ये मैंने तिरछा पकड़ा है ना, चलिए वेरी गुड। चलिए तो ये ऐसे निकलेगा कि जब इस रेज को पीछे लेकर जाओगे, ये जो रिफ्रैक्टेड रे है इसको पीछे लेकर जाओगे तो ये इसी पॉइंट पे मिलेगा। बात समझ में आ गई? तो इसी पॉइंट पे हमारा इमेज का निर्माण होगा, इसी फोकस पे हमारा इमेज का निर्माण होगा, वर्चुअल बनेगा और सीधा बनेगा। दूसरा केस देखिए, दूसरा केस क्या है कि अब हम लोग ऑब्जेक्ट को, अब हम लोग ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी और इस ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं भी रख दें, इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं भी रख लो, कहीं भी, जैसे ये ए हो गया, ये बी हो गया, ठीक है। तो यहां से अब दो रेज जरा लेकर चलो, ए पॉइंट से दो रेज लेकर चलो, ठीक है। ये पहला रे हम लेकर आए और दूसरा रे ऐसा करते हैं कि ऑप्टिकल सेंटर से ही निकाल देते हैं ताकि हमें उसको कहीं डेविएट ना करना पड़े, क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर से जो रे जाती है वो सीधी निकल जाती है, मतलब रिफ्रैक्ट होके, और ये वाली रे ऐसे ही निकलती है इधर की तरफ कि इसको पीछे लेकर जाते हैं तो ये फोकस पे मिलती है, मतलब यहाँ कहीं फोकस होगा। ओके, यानी कि आप देखिए ये रे या ए, ये रे या और भी आप कोई भी रे ले लें, ये कभी मिलेगी ही नहीं। ये जा रहा है किसी दूसरी तरफ, ये जा रहा है किसी दूसरी तरफ, मतलब इनका मिलाप हो ही नहीं पाएगा। यानी कि रियली में तो कहीं नहीं मिलेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग क्या करेंगे कि इनको पीछे लेकर आने की कोशिश करेंगे। तो हम जब पीछे लेकर आएंगे, इस रेज को भी हम चाह रहे हैं कि ये पीछे की तरफ आए, तो ये रेज तो यही है क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर वाला यही होता है। तो यानी कि यहाँ पे मिलाप हुआ, यानी कि ए डैश यहाँ बनेगा, यानी इमेज छोटा सा यहाँ पे बनेगा ए डैश और नीचे बी डैश, क्योंकि सामने की तरफ रेज मिल नहीं रही है। तो उन दोनों रेज को जब हम पीछे लेकर आएंगे, ये पीछे लेकर गए इसको और ये पीछे लेकर गए इसको, तो जब पीछे लेकर जाएंगे तो यहीं तो मिलेगी। तो यानी कि ए डैश ऊपर की तरफ बनेगा और बी डैश नीचे की तरफ बनेगा। तो ये भी आप देख रहे हैं कि यहां पर वास्तव में रेज नहीं आई है, हमने हाइपोथेटिकली यहां पर रेज लाए हैं, यानी कि ये भी वर्चुअल बनेगा और दिख भी रहा है कि इरेक्ट बन रहा है, सीधा बन रहा है, ए ऊपर है बी नीचे है। ओके, आप लोग इसको भी देख लीजिए, एनसीईआरटी का ये फिगर, ये आपका ऑब्जेक्ट है, यहां से एक रेज इन्होंने पैरेलल लेकर गए तो इस तरीके से डेविएट हुआ कि इसको पीछे लेकर जाने पर फोकस पे ये मिला यहाँ पे, और ये ऑप्टिकल सेंटर वाला रे जो है इस डायरेक्शन पे जाएगी, ठीक है। तो हम अगर इसको पीछे लेकर जाएंगे तो इसी पर पीछे आएंगे, तो यानी कि ये यहाँ पे मिला और ये आपका इमेज बन गया ए डैश और बी डैश। ओके, ऊपर की तरफ ए डैश और नीचे की तरफ बी डैश। तो ये है आपका दो केस, और आई थिंक ये समझ में आ गया होगा। Same to as previous convex mirror के तरीके था, कोई खास तो इसमें है नहीं। यूजेज की बात करें तो इसका यूजेज कोई खास तो नहीं होता, बस एक ये बात ध्यान रखिएगा कि इसका यूज जो है सो हम लोग आगे भी पढ़ेंगे कि चश्मे में करते हैं अगर आपको मायोपिया हो, यानी कि शॉर्ट साइटनेस हो, छोटी दूरी वाले जो मैंने बताया था ना, कई लोग होते हैं जो जिनकी दूरी कमजोर होती है और कई लोग होते हैं जिनकी नजदीकी कमजोर होती है। तो शॉर्ट साइटनेस के केस में हम लोग इसका यूज करते हैं। अभी अगले चैप्टर में डिटेल में पढ़ने वाले हैं, डोंट वरी। और एक होता है गैलीलियन टेलीस्कोप, उसमें हम लोग आई लेंसेज के लिए इसका यूज करते हैं, क्योंकि मान के चलिए हमें बहुत दूर की चीजें देखनी है, ठीक है, छोटा करके, तो ये काफी अच्छा होता है कि इन्फिनिटी पे अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसका इमेज जो है वो हमारा अच्छे तरीके से बन जाएगा, वर्चुअल और इरेक्ट बन जाएगा। इसीलिए गैलीलियन ने, एक गैलीलियन साइंटिस्ट थे, उन्होंने जो अपना टेलीस्कोप बनाया था उसमें उन्होंने इसी लेंस का यूज किया था।
ठीक है ना। आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन काफी अच्छा क्वेश्चन है, थोड़े से आपका लेवल इंक्रीज होगा। देखिए, when a fork is seen through lenses A and B one by one, it appears as। अब मैं बता रहा हूं किस तरीके से वो दिखाई देगा। ये है, मान के चलिए एक फॉर्क है, मतलब कि एक चम्मच टाइप का है, और फॉर्क वो होता है ना जो चाउमीन खाते हैं, जैसे कि ऐसे कांटेदार, ऐसे होता है ना कांटेदार, थोड़ा सा बड़ा बना लेते हैं, ऐसे कांटेदार। तो ये जो कांटेदार चम्मच टाइप होते हैं, ये क्या हुआ कि जब हम इसके ऊपर एक लेंस लेकर आए तो ये जो थे हमें छोटे-छोटे दिखने लगे, ठीक है। और ये रहा आपका लेंस, ये लेंस ए है, और सेम चम्मच, सेम चम्मच अब जो है सो बड़ा-बड़ा दिखने लगा, इसके ये कांटे हैं। और यहाँ पे हमने लेंस डाला बी, यानी कि ये लेंस है बी, ये ऊपर वाला लेंस है, ठीक है, और नीचे वाला चम्मच है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ए लेंस और बी लेंस, ए लेंस का नेचर क्या होगा और बी लेंस का नेचर क्या होगा। मतलब ये समझिए हमारे पास एक लेंस ए है और एक लेंस बी है, और हम जब लेंस ए से चम्मच को देख रहे हैं तो उसकी जो सामने की नुकीली वाले हिस्से हैं वो छोटी-छोटी दिखाई दे रही हैं, और इसमें क्या हो रहा है कि सामने के जो नुकीले वाले हिस्से हैं वो और ज्यादा बड़ा-बड़ा दिखाई दे रहा है। तो ए किस टाइप का लेंस होगा और बी किस टाइप का लेंस होगा, तो ये बात सभी लोगों को बहुत अच्छे से अब मालूम चल गया होगा कि ए जो होगा ये concave lens होगा। क्यों भैया? क्योंकि concave lens ही होता है जो छोटा इमेज बना देता है, छोटा इमेज बना देता है। और ये जो है ये कॉन्वेक्स लेंस होगा। क्यों? क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस जो है वो छठा वाला केस आप लोगों को याद है, वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है कॉन्वेक्स लेंस। और किस तरीके से बनाता है? जब उसके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ऑब्जेक्ट आ जाते हैं तो उसको क्या करता है, मैग्नीफाइड कर देता है, बड़ा बनाता है, वर्चुअल और इरेक्ट बनाता है, ठीक है ना। तो मैंने पिछली बार एक सवाल भी कराया था कि अगर हमें छोटे-छोटे डिक्शनरी के वर्ड देखने हो तो कौन से लेंस का यूज करेंगे, कॉन्वेक्स। क्यों? क्योंकि वो बड़ा कर देगा। देखा आपने यहाँ पे उसकी जो सामने की जो, हम्म, अ, निकली हुई थी वो बड़ा करके दिखा दिया इसने, ठीक है ना। कांटे के जो सामने के कांटे लगे हुए थे।
चलिए, तो इससे आपको क्या समझ में आया? इससे आपको समझ में आया कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट लेंस से देखने पर छोटा दिखाई देने लगे, यानी कि वो जो लेंस है वो कॉनकेव लेंस है, और अगर कोई ऑब्जेक्ट बड़ा दिखाई देने लगे लेंस से देखने पर, यानी कि वो लेंस कॉन्वेक्स लेंस है। अब इस पे कई वैरायटी के सवाल बनाए जा सकते हैं और कई बार ऐसे डायग्राम देकर भी पूछ लेते हैं, और कई बार तो आ, क्या कहते हैं डायरेक्ट भी वर्ड के फॉर्म में पूछ लेते हैं। कंसेप्ट आपको मालूम होना चाहिए। What kind of lens can form, पहला सवाल है आपका कि किस तरीके का लेंस है जो कि इन्वर्टेड मैग्नीफाइड इमेज बनाएगा, मतलब उल्टा बनाएगा और ग्रेटर बनाएगा। कौन सा लेंस ये काम कर सकता है? कॉन्वेक्स कर सकता है, क्योंकि कॉनकेव तो मात्र एक ही टाइप का इमेज बनाता है, वो है छोटा बनाएगा, वर्चुअल और इरेक्ट बनाएगा। कॉनकेव लेंस मात्र यही करता है। कॉन्वेक्स में तीन वैरायटी होती है, बड़ा भी बना सकता है, सेम साइज का भी बना सकता है, छोटा भी बना सकता है, वर्चुअल भी बना सकता है, रियल भी बना सकता है। कई वैरायटी हो जाती है कॉन्वेक्स लेंस के साथ, जैसे वहां पे कॉनकेव मिरर के साथ था। अच्छा, एन इरेक्ट मैग्नीफाइड इमेज मतलब कि सीधा बनाए यानी कि वर्चुअल बनाए और मैग्नीफाइड ग्रेटर बनाए, ये काम भी कॉन्वेक्स ही करेगा। ये काम भी कौन करेगा? कॉन्वेक्स लेंस ही करेगा। ये छठा वाला केस की बात कर रहे हैं, ये छठा वाला केस है आपका। एन इन्वर्टेड डिमिनिश्ड इमेज मतलब उल्टा बनाए और छोटा बनाए, तो उल्टा बनाएगा, उल्टा मात्र कॉन्वेक्स ही बनाता है, ठीक है ना। छोटा तो कॉनकेव भी बनाता है, लेकिन कॉनकेव उल्टा नहीं बनाता, सीधा बनाता है। तो अगर इन्वर्टेड चाहिए और छोटा चाहिए तो यानी कि हमें कॉन्वेक्स लेंस का ही यूज करना होगा। इरेक्ट डिमिनिश्ड, हाँ, अब सीधा बनाना हो और छोटा बनाना हो तो अब हम लोग कॉनकेव मिरर का यूज करेंगे। कॉनकेव मिरर का यूज अभी आपने देखा भी कि छोटा बनाता है और सीधा बनाता है, दूसरा वाला केस जो था। तो इस तरीके से आपसे सवाल पूछा जा सकता है और मुझे लगता है इस तरीके के सवाल बहुत ज़्यादा इजी होते हैं, आप लोग आराम से कर लोगे और कंसेप्ट मालूम हो तो किसी टाइप का भी सवाल पूछा जाए कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तुम सभी अब इतने तेज हो गए होगे कि अब इस तरीके के क्वेश्चन को हलवा मानोगे। देखिए अब हम लोग साइन कन्वेंशन के बारे में बात करते हैं। साइन कन्वेंशन के बारे में मैं बता दूं, जो मिरर में पढ़ा था सेम टू सेम है, एक दो चीजें चेंज है, मैं वही चेंजेस सिर्फ बता रहा हूं। देखिए क्या चेंजमेंट है, तो सेम एज स्फेरिकल लेंसेज के तरीके चले गए यहाँ पे, स्फेरिकल मिरर के तरीके, sorry same as spherical mirror के तरीके सब कुछ चलेगा। यहाँ भी साइन कन्वेंशन फॉर लेंसेज की हम लोग बात कर रहे हैं।
साइन कन्वेंशन फॉर लेंसेज। तो सेम एज स्फेरिकल मिरर, बस यहाँ पे ये है कि जितनी भी मेजरमेंट है ये हम लोग ऑप्टिकल सेंटर ओ से करेंगे। वहां पे हम लोग कहाँ से करते थे, पोल से करते थे। तो देखिए ये रहा आपका कॉन्वेक्स लेंस और ये रहा आपका concave lens, concave lens, ठीक है। तो अब मैं ये बात तो समझ में आ गई कि सारी चीजें जो होगी वो कहां से शुरू होगी, इस ऑप्टिकल सेंटर से होगी। सारी चीजें कहां से होगी, ऑप्टिकल सेंटर से होगी। जो भी दूरी नापना है हम अपने आप को ऑप्टिकल सेंटर पर मानेंगे कि ऑप्टिकल सेंटर पर हम प्रेजेंट हैं, और अगर हम लोग ऑब्जेक्ट के रेज के डायरेक्शन में जाएंगे, यानी कि ऑब्जेक्ट की इंसिडेंट रे जो होती है जिधर जाती है अगर उस डायरेक्शन में जाएंगे यानी कि हम लोग पॉजिटिव मानेंगे, और उल्टा जाएंगे तो निगेटिव मानेंगे। लेकिन यहां सबसे बड़ा सवाल यह है कि चूंकि इसके दो दो फोकस होते हैं, इस मिरर के भी दो फोकस, एक इधर की तरफ एक इधर की तरफ, और इसके भी दो फोकस, एक इधर की तरफ एक इधर की तरफ, तो किसको हम लोग मेन फोकस माने? तो इसके लिए सबसे अच्छा जो आपको दिमाग में रखना है वो ये रखना है कि ये जो पहला वाला सरफेस है ना, ये पहला वाला सरफेस, इससे जिस फोकस का निर्माण हो रहा है उसी को मेन फोकस मानो। ये पहला वाला सरफेस, देखिए पहला वाला सरफेस ये है, तो ये जरूर इधर के किसी स्फीयर के पार्ट का रहा होगा, यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर इसका इधर ही रहा होगा, यानी कि फोकस भी इसका इधर ही रहा होगा। यानी कि आपको कॉन्वेक्स लेंस में फोकस लेंस के राइट हैंड साइड मानना है। बात समझ में आई? क्योंकि पहले वाले स्फेरिकल का जो फोकस आ रहा है वो राइट हैंड साइड आ रहा है, यानी कि ऑब्जेक्ट अगर हमारा इधर हुआ तो ऑब्जेक्ट से रेज इधर पॉजिटिव आएगी, तो हम ऑप्टिकल सेंटर से फोकस की दूरी नापने के लिए भी इधर के डायरेक्शन में ही जाएंगे, इसीलिए कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है। बात समझ में आ गई? क्योंकि हम लोग इधर रेज जा रही है और ऑप्टिकल सेंटर से इधर नापने के लिए हम लोग फोकस नापने के लिए इधर की तरफ ही जा रहे हैं, तो यानी कि हमारा ये पॉजिटिव हो जाएगा। ये वाला देखिए, ये पहले पहला वाला जो है कुछ इसी तरीके का स्पीयर रहा होगा, ये पहला वाला जो सरफेस है, तो पहला वाला सरफेस का स्पीयर कुछ ऐसे रहा होगा, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर कुछ इधर रहा होगा और फोकस इधर रहा होगा। क्लियर है ना? यानी कि इसका फोकस जो है सो सामने की तरफ बनेगा, सामने की तरफ बनेगा, यानी कि अगर ऑब्जेक्ट इधर है, रेज इधर की तरफ जा रही है, तो हम ऑप्टिकल सेंटर से इधर की तरफ आएंगे फोकस को नापने के लिए, उल्टा इधर की तरफ पॉजिटिव हम मानते हैं इंसिडेंट रे को, तो इधर की तरफ हमें निगेटिव मानना होगा, यानी कि कॉनकेव लेंस का फोकस जो होगा वो निगेटिव होगा। तो focal length of concave lens is negative. मुझे लगता है ये बात समझ में आपको आ गई होगी। एक और तरीका इस बात को याद रखने का, वो तरीका ये है कि इमेज कॉन्वेक्स में इमेज का फॉर्मेशन ज्यादा किधर होता है, लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में, इधर की तरफ होता है राइट हैंड साइड में। तो राइट हैंड साइड में पांच केसेस में इमेज का फॉर्मेशन राइट हैंड साइड में होता है और छठे केस में लेफ्ट हैंड साइड में होता है। तो ज्यादातर इधर ही होता है ना, तो फोकस भी इधर ही मान लो। और कॉनकेव में इमेज का फॉर्मेशन दोनों का दोनों लेफ्ट हैंड साइड में ही होता है, यानी कि फोकस मेन इधर ही मान लो। तो आपको सवाल सॉल्व करने के लिए फोकस इधर की तरफ मेन मानना है इसमें और इधर की तरफ मानना है इसमें, यानी कि कॉन्वेक्स में फोकस, फोकल लेंथ जो होगा वो पॉजिटिव हो जाएगा और कॉनकेव में फोकल लेंथ जो होगा वो निगेटिव हो जाएगा। ये बात सबको समझ में आ गई होगी। एक बार मैं फिर से डायग्राम बना के सारी बात क्लियर कर देता हूं, ध्यान से देख लीजिए। ये है आपका कॉनकेव, कॉन्वेक्स, ये क्या है, कॉन्वेक्स लेंस है, और ये आपका ऑप्टिकल सेंटर। अगर हमारा ऑब्जेक्ट इधर की तरफ हुआ तो इधर की तरफ इंसिडेंट रे जाएगी, मतलब पॉजिटिव हमको यही मानना है। लेकिन अब हम ऑप्टिकल सेंटर पर बैठ गए, हमारा मेन फोकस किधर हम इसको मानते हैं, इधर की तरफ। अगर हमें फोकस नापना होगा तो इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में ही जाएंगे, यानी कि एफ हमारा पॉजिटिव हो जाएगा। हम इधर की तरफ जाएंगे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नापने के लिए, यानी कि यू हमारा निगेटिव हो जाएगा। इमेज कई बार इधर की तरफ भी बनते हैं पांच केसेस में, और इमेज एक छठे केस में इधर की तरफ भी बनता है, याद है छठा वाला केस में इधर की तरफ बनता है, यानी कि हमारा भी जो होगा वो पॉजिटिव भी होगा और हमारा भी जो होगा वो निगेटिव भी होगा, क्योंकि अगर इमेज इधर बनेगा एक से लेके पांच केस तक जो बनता है, तो हम लोग इंसिडेंट रे के ही डायरेक्शन में जाएंगे ऑप्टिकल सेंटर पर बैठ के नापने के लिए, यानी कि हम लोग पॉजिटिव डायरेक्शन में जाएंगे। यानी कि अगर इमेज रियल और इन्वर्टेड बनेगा, ये एक से पांच तक क्या बनता है इमेज, रियल एंड इन्वर्टेड, तो हमारा भी पॉजिटिव होगा। तो भी पॉजिटिव होगा किसके लिए, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज के लिए, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज के लिए। और भी निगेटिव कब होगा, यानी ऑप्टिकल सेंटर से हम इधर की तरफ कब जाएंगे निगेटिव डायरेक्शन में नापने के लिए, छठे वाले केस में, जब हमारा वर्चुअल और वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनेगा।
virtual and erect image बनेगा। तो हम लोग ऑप्टिकल सेंटर से लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जाएंगे, यानी कि निगेटिव जा रहे हैं। क्लियर है ना? कॉनकेव में भी सेम बात, कॉनकेव के लिए भी सेम बात। हम हमेशा हमारा ऑब्जेक्ट इधर रहता है, यानी कि यू तो निगेटिव होगा ही होगा, हमेशा यू निगेटिव होगा। इधर की तरफ इंसिडेंट रे जाएगी, मतलब पॉजिटिव डायरेक्शन हमें ये मानना है, और यू नापने के लिए हम इधर की तरफ आएंगे, यू निगेटिव हो गया। एफ भी इधर होता है तो एफ नापने के लिए भी हम इधर की तरफ आएंगे, यानी कि ये भी निगेटिव, यानी कि एफ जो हुआ ये भी निगेटिव। और भी जो है, आ, एक मिनट, हाँ भी जो है इमेज भी आपका इधर की तरफ ही बनेगा, एक बार फोकस पे बनता है और एक बार फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में बनता है, मतलब कि इमेज नापने के लिए भी हमें इधर की तरफ आना होगा, तो इमेज नापने के लिए भी इधर की तरफ आना होगा, यानी कि भी भी हमारा निगेटिव, यानी कि वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज। तो आपने एक बात देखी, भी निगेटिव होगा यानी कि वर्चुअल और इरेक्ट के लिए, भी निगेटिव कब होगा? वर्चुअल एंड इरेक्ट के लिए, और भी पॉजिटिव कब होगा? रियल एंड इन्वर्टेड के लिए। ये बात सभी को ध्यान में रहनी चाहिए। ओके, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसको आप सभी लोग नोट कर लीजिएगा, भी पॉजिटिव भी निगेटिव, ये सारी बातें नोट कर लीजिएगा। मिरर में भी मैंने समझाया था, यहां भी एक बार मैंने समझा दिया भैया। चलिए अब हम लोग बात करते हैं lens formula की। तो मिरर फॉर्मूला क्या होता था? मिरर फॉर्मूला होता था one upon V plus one upon U equal to one upon F. ये आपका मिरर फॉर्मूला होता था, सभी लोगों को याद होगा। lens formula थोड़ा सा चेंज हो जाता है, ये हो जाता है one upon V minus one upon U equal to one upon F. या इस बात को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो one upon V plus one upon minus का यू, मतलब यहां पे अब यू जो है उससे पहले हमने निगेटिव साइन लगा दिया, equal to one upon F. बात समझ में आई ना? तो ऐसा मैंने क्यों लिखा है अभी आगे मैं आप लोगों को समझाऊंगा। अच्छा, सभी लोगों को ये बात मालूम होगा यू क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, तो यहाँ पे लिख भी लो, यू जो है सो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, यानी कि distance between object and optical centre. V क्या है, इमेज डिस्टेंस है। इमेज डिस्टेंस का मतलब क्या हुआ, distance between optical centre and image. और एफ क्या हुआ, ये फोकल लेंथ हुआ, यानी कि distance between optical centre and focus, ये फोकल लेंथ हो गया। और एक बात यहां पे हमेशा याद रखिएगा कि भी, यू और एफ हमें साइन के साथ पुट करना है, पुट विथ साइन।
ठीक है ना। ये निगेटिव तो फॉर्मूले का पार्ट है, ये तो रहेगा ही रहेगा। बाकी आपको देखना होगा कि भी यू एफ पॉजिटिव है कि निगेटिव है, ये तो निगेटिव रहेगा ही रहेगा। बाकी आपको यू भी देखना होगा कि पॉजिटिव है कि निगेटिव है, भी भी देखना होगा, एफ भी देखना होगा। वैसे मैं आप लोगों को बता दूं कि यू तो हमेशा निगेटिव ही होता है, यू हमेशा निगेटिव ही होता है। अरे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा निगेटिव होता है भाई, अगर हम लोग अभी आपके टेंथ लेवल पर बात करें तो, यानी कि यू हमेशा निगेटिव होगा तो निगेटिव निगेटिव प्लस बन जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस बन जाएगा, और ये सेम ऐसे ही फॉर्मूला बन जाएगा जैसे कि मिरर का होता है, ठीक है ना। लेकिन अभी उतना लेवल मत समझो, अभी फिलहाल इतना समझो कि आपको भी यू एफ साइन के साथ रखना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका लेंस का फॉर्मूला। अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा magnification के बारे में, दो मिनट लगेगा। Magnification सेम जैसे वहां पे डेफिनेशन होता था कि ratio of height and ratio of object, same वही बात यहां पर है कि यहां भी सेम फॉर्मूला चलता है कि height of image upon height of object, यानी कि height of image upon height of object, it is defined as the ratio of height of image and the height of object, magnification. लेकिन जब हम लोग v और u के कंपेयर में बात करते हैं, v और u के कंपेयर में बात करते हैं तो क्या होता है, m equal to height of image upon height of object, ठीक है। या क्या होता था, माइनस का v अपॉन u होता था ना, याद है पहले। लेकिन अब u जो है यहां से आप देखिए तो u को हमें यहां पे निगेटिव आ गया है, यहां पर एक u के साथ निगेटिव एक्स्ट्रा आ गया है लेंस में, यानी कि वो u यहां पे अगर हम निगेटिव के साथ रखते हैं तो निगेटिव निगेटिव प्लस बन जाता है। यानी कि आपको कुल मिला के बात ये याद रखनी है कि अब लेंस में magnification जो होगा वो height of the image upon height of the object होता ही है। अब यहां पर v अपॉन u होगा, v अपॉन u होगा। मिरर में क्या होता था, मिरर का अगर magnification निकालना हो तो क्या होता था, माइनस का v अपॉन u, क्या होता था, माइनस का v अपॉन u। लेकिन u यहां पे हम हमेशा निगेटिव के साथ आ रहा है, u वाला टर्म, तो यानी कि अगर u वाले टर्म को निगेटिव एक और बैठा देंगे यहां पे तो निगेटिव निगेटिव कैंसिल हो जाएगा, यानी कि m equal to v upon u lens के लिए होता है। तो आप तो डायरेक्ट याद रखना कि magnification v upon u lens के लिए होता है और माइनस का v अपॉन u मिरर के लिए होता है। इस तरीके से आप याद रख लेना, ठीक है।
ओके, यहाँ पे देखिए एक बात और मैं बता दूं, magnification के बारे में थोड़ी सी और हम लोग नेक्स्ट पेज पे डिस्कस कर लेते हैं। चलिए, magnification हमने क्या देखा कि height of the image upon height of the object, यानी कि v अपॉन यू, ये लेंस के लिए बात हो गई, ठीक है ना। और अगर मिरर के लिए करते तो माइनस का v अपॉन यू करते। यहां पे जरा एक बात ध्यान दीजिए, मान के चलिए कि हमारा v जो है वो पॉजिटिव है, मतलब कि हम किसकी बात कर रहे हैं, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज की बात कर रहे हैं। रियल एंड इन्वर्टेड इमेज के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, क्योंकि भी पॉजिटिव अभी पीछे बताया यार, इतनी जल्दी मत भूल जाना। ये देखो V positive real and inverted image समझाया भी कैसे, और V negative virtual and erect image. इतनी जल्दी मत भूल जाना चीजों को। आजकल एक गाना वो ट्रेंड चल रहा है ना, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। तो लोग बचपन का प्यार नहीं भूलते हैं और तुम लोग ऐसे हो कि एक मिनट का कंसेप्ट भूल जाते हो, तो ऐसा मत करना। देखो फालतू बातें हम लोगों को बहुत याद रहती है, है ना, फालतू चीजें हम लोग बहुत याद रखते हैं, लेकिन जो काम की चीजें होती है वो याद नहीं रहती <clears throat> है ना। फालतू चीजें, कौन से पिक्चर में कौन हीरो था, कौन सी हीरोइन थी, उसका क्या नाम था, वो वाले सीन पर क्या हुआ था, किस तरीके से एक्शन हुआ था, किस तरीके से रोमांस हुआ था, किस तरीके से डायलॉग क्या थे, डायलॉग की बोल क्या थी, हीरो की चाल क्या थी, मतलब ये सब कुछ याद हो जाता है। लेकिन ये जो मेन बातें हैं, जो हमारी पढ़ाई लिखाई की चीजें हैं, वो याद नहीं होती। इसके पीछे का रीजन भी है। रीजन ये है कि ये चीजें थोड़ा सा मन नहीं लगता इसमें ना, तो <clears throat> इसलिए ऐसा होता है। वैसे अगर इन सब चीजों में मन लगने लगा ना तो फिर बहुत मजा आएगा, धीरे धीरे मन लगेगा, अचानक से नहीं होगा। चलिए, तो V equal to positive real और इन्वर्टेड इमेज बनता है, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूं कि V equal to positive है, यानी कि रियल एंड इन्वर्टेड इमेज है, तो magnification क्या हो जाएगा, V अपॉन यू, यानी कि V भी पॉजिटिव, V तो पॉजिटिव हो गया और U हमेशा निगेटिव रहता है। अरे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा निगेटिव रहता है, यानी ओवरऑल निगेटिव आ गया। तो यानी कि एक बात ध्यान रखिएगा कि m अगर निगेटिव है, इसका मतलब है कि हमारा इमेज जो बन रहा है वो रियल एंड इन्वर्टेड बन रहा है।
एम अगर निगेटिव है इसका मतलब है कि हमारा इमेज रियल और इन्वर्टेड बन रहा है। बात समझ में आई? भी पॉजिटिव होना चाहिए और एम निगेटिव होना चाहिए। फिर से सुन लीजिए, भी पॉजिटिव होना चाहिए और एम निगेटिव होना चाहिए। मिरर में कुछ और था, मिरर में कुछ और था, वहां पे आ, <clears throat> दोनों के दोनों एक सेम साइन के थे, लेकिन यहां पे क्या हो गया, भी अब पॉजिटिव रहेगा और एम निगेटिव रहेगा, तब जाकर लेंस रियल और इन्वर्टेड इमेज देगा। फिर से अगर भी की वैल्यू हम निगेटिव कर दें, यानी कि भी की वैल्यू निगेटिव किसके लिए होती है, वर्चुअल एंड इरेक्ट के लिए, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज के लिए। यानी कि magnification क्या होता है, भी अपॉन यू, यानी कि भी भी निगेटिव और यू भी निगेटिव, यानी कि निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव, ऊपर भी निगेटिव नीचे भी निगेटिव पॉजिटिव। यानी कि अगर कभी भी एम पॉजिटिव आ जाए, कभी भी एम पॉजिटिव आ जाए या क्वेश्चन में magnification पॉजिटिव दिया गया हो, तो समझ जाइएगा कि वो बात कर रहा है virtual and erect image form by lens, virtual and erect image की बात कर रहा है। तो एम पॉजिटिव आए या एम निगेटिव आए, अब आप लोग बता सकते हो डायरेक्ट कि इमेज का नेचर क्या है, ठीक है ना। अगर एम निगेटिव आएगा यानी कि इमेज रियल और इन्वर्टेड बनेगा, और एम पॉजिटिव आएगा यानी कि वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। ये छोटी छोटी बातें बहुत काम की होती हैं। दो छोटी बातें और मैं बता दूं। देखिए, सबसे पहले concave lens form an image which is always smaller than the object. अभी हमने देखा कॉन्केव लेंस हमेशा छोटी इमेज फॉर्म करता है, ऑब्जेक्ट से छोटा बनाता है ना। एक केस में फोकस पे बनाता है बिल्कुल छोटा, और दूसरे केस में फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में बनाता है स्मॉल साइज का। यानी कि जो m है वो height of the image upon height of the object होता है। तो कॉन्केव का मैं लिख रहा हूं अभी, पहले वाले केस का मैं लिख रहा हूं ये, तो कॉन्केव के केस में हाइट ऑफ द इमेज छोटा होगा और हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट बड़ा होगा, यानी कि m की वैल्यू हमेशा लेस देन वन होगी, ठीक है ना। तो जो linear magnification of a concave lens is always less than one, क्योंकि ऊपर छोटी वैल्यू नीचे बड़ी वैल्यू, जाहिर सी बात है m की वैल्यू लेस देन वन आ जाएगी, छोटी अपॉन बड़ा वन से छोटा। अब मैं ये दूसरा की बात कर रहा हूं, कॉन्वेक्स लेंस में। अब वहीं जैसे वहां कॉन्केव मिरर में था, सेम वैसे ही यहाँ पे कॉन्वेक्स लेंस में आप देख रहे थे कभी इमेज छोटा बन रहा था, कभी इमेज सेम साइज का बन रहा था जब हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रख देते थे, और ग्रेटर बनता था, दो बार ग्रेटर बनता था, एक बार रियल में और एक बार वर्चुअल में, ठीक है ना। जब फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में रखते थे तो उल्टा और बड़ा बनता था, और जब फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखते थे तो सीधा और बड़ा बनता था, वर्चुअल जो बनता था।
क्लियर है ना? तो यानी कि यहाँ पे इमेज छोटा, सेम साइज बड़ा, तीनों तरीके के बन सकते हैं। यानी कि यहाँ पे magnification लेस देन वन भी होगा, magnification इक्वल टू वन भी होगा, जब दोनों बराबर हो जाएंगे height of the image height of the object के। यहाँ पे height of the object equal to height of the image के बराबर हो जाएगा। यहाँ पे height of the image height of the object greater हो जाएगा, और ये वाला केस यही है। और तीसरा ग्रेटर देन वन भी हो जाएगा, कब? जब height of the image greater than height of the object हो जाएगा। इमेज का हाइट जब बड़ा हो जाएगा ऑब्जेक्ट से तो एम की वैल्यू ग्रेटर देन वन हो जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि ये उसी चीजें से निकल कर आती हैं, लेकिन बच्चे इसको ध्यान में नहीं रखते हैं, इसलिए हमें भी अलग से ये बताना पड़ता है। ये आपका काम है कि कंसेप्ट को आप जब समझ गए तो उसका निचोड़ निकालो कि उससे और क्या-क्या चीजें हो सकती हैं, उससे और क्या-क्या बातें निकल सकती हैं। तो ये चीजें हमें निकाल के आपको, आप लोगों को बतानी पड़ती है। और दुख की बात तो ये होती है कि हम बता देते हैं उसके बाद भी बच्चे याद नहीं रखते। मतलब एक तो मेहनत करके बता भी दो फिर भी आप लोग याद नहीं रखते हो तो फिर बड़ा दुख होता है, ठीक है ना। तो ये चीजें ऐसी हैं जो आपको अपनी तरफ से सोचनी चाहिए थी कि हाँ एक बार बड़ा बन रहा है, एक बार छोटा बन रहा है, एक बार सेम साइज का बन रहा है, यानी magnification वन से छोटा भी हो सकता है, वन के बराबर भी, वन से ग्रेटर भी। ये चीजें खुद से सोचो, ठीक है। तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग लेंस फॉर्मूले के ऊपर सवाल करेंगे और उसके बाद एक और लेक्चर, यानी कि अब दो लेक्चर और आएंगे। एक लेक्चर आएगा जिसमें कि लगभग सात आठ क्वेश्चन मैं डिस्कस करूंगा लेंस फॉर्मूले पे, और एक लेक्चर छोटा सा होगा जिसपे कि हम लोग पावर ऑफ द लेंस करके चैप्टर को खत्म कर देंगे और उस पर दो तीन सवाल कर लेंगे, ठीक है। चलिए भैया, तो आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आई हो सारी चीजें, और अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।